Hello friends, welcome to Vipra's Kitchen Lab. आज हम बनाएंगे साबूदाने की खिचड़ी। साबूदाने की खिचड़ी मुझे बहुत ही पसंद है और vrat हो या ना हो, जब भी मन होता है ब्रेकफास्ट में साबूदाने की खिचड़ी मैं खाती हूँ। तो आइए देखते हैं साबूदाने की खिचड़ी।
sabudana को मैंने छः घंटे पहले पानी में भिगोए थे। ये अच्छे से खिले खिले से बने हैं। sabudana मैं कैसे भिगोती हूँ इसका वीडियो मैंने अपलोड किया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। यहाँ पे मैंने लिए हैं दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू, मूंगफली, कड़ी पत्ता, नींबू, जीरा, चीनी, हरी मिर्ची जिसे मैंने बारीक बारीक कट किया है, ग्रेटेड अदरक, नमक, काला नमक, काली मिर्च का पाउडर। सबसे पहले हमें मूंगफली को रोस्ट करना है। इसे हमें मीडियम टू लो फ्लेम पे रोस्ट करना है। डेढ़ सौ ग्राम sabudana मैंने लिया है और 75 ग्राम्स मैंने मूंगफली ली है। कुछ मूंगफली मैंने बचा के रखी है, इसे हमें फ्राई करना है। मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। मूंगफली को ठंडा करने के लिए हम उसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। मूंगफली अच्छे से ठंडे हो गए हैं, इसके हमने छिलके निकाल लिए हैं। अब इसका हम दरदरा पाउडर बनाएंगे। मूंगफली का दरदरा पाउडर जब हम मिक्सर में बनाते हैं तो ऑन ऑफ करके बनाना है ताकि इस तरह से भुरभुरा वाला पाउडर बने। एक कढ़ाई को मैंने हल्का गरम किया है, उसमें ऐड किया है घी। साबूदाने की खिचड़ी घी में बनी हुई अच्छी लगती है। अगर आपको घी पसंद ना हो तो इसे आप मूंगफली के ऑयल में बनाइएगा। घी अच्छे से गर्म हो गया है, अब हम मूंगफली को फ्राई करेंगे। कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच घी ऐड किया था। मूंगफली अच्छे से फ्राई हो गई है, इसे अब हम निकाल लेते हैं। मूंगफली को हमने लो टू मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई किया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे जीरा। जीरा अच्छे से फूल गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अब इसमें हम ऐड करेंगे उबले हुए आलू। आलू को मैंने थोड़ा मीडियम साइज़ का काटा है, आप इससे थोड़े बड़े या इससे छोटे भी कट करके ले सकते हो। अब इसमें हम ऐड करेंगे कड़ी पत्ता। यहाँ पे मैंने थोड़ा ज़्यादा कड़ी पत्ता यूज़ किया है क्योंकि इसका फ्लेवर साबूदाने की खिचड़ी में बहुत ही बढ़िया आता है। अब इसमें हमने ऐड किया है ग्रेटेड अदरक।
अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक,
काला नमक, काले मिर्च का पाउडर। नमक और काले मिर्च का पाउडर हमने सिर्फ आलू के हिस्से का ऐड किया है। इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है। मैंने 150 ग्राम sabudana भिगोया था, उसमें मैंने टोटल 60 ग्राम्स मूंगफली का दरदरा पाउडर ऐड किया है। इसमें हमने ऐड किया है चीनी, नमक, काला नमक। इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है। अगर आप vrat में लाल मिर्ची पाउडर यूज़ करते हो तो इस वक्त आप वो भी ऐड कर सकते हो, इससे बहुत ही बढ़िया कलर आएगा। हमने आलू के हिस्से का नमक कढ़ाई में ऐड किया है और यहाँ पे साबूदाने का हिस्से का नमक ऐड किया है। अब हम साबूदाने को कढ़ाई में ऐड करेंगे और आलू के साथ इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। sabudana ऐड करते ही आपको चम्मच कंटिन्यूअस हिलाते रहना है। कढ़ाई के नीचे वाले हिस्से के साबूदाने अगर पक गए या ज़्यादा ट्रांसपेरेंट हो गए तो साबूदाने की खिचड़ी चिपचिपी बन सकती है। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है और 2 से 3 मिनट इसे हमें चम्मच से कंटिन्यूस हिलाना है। खिचड़ी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक मीडियम साइज नींबू का रस। हमने इसमें हरी मिर्च, अदरक, नींबू का रस, थोड़ी सी शक्कर ऐड की है। इसका खट्टा मीठा तीखा स्वाद बहुत ही बढ़िया लगता है। अब इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है और आधे से 1 मिनट के लिए चम्मच हिलाते रहना है। साबूदाने की खिचड़ी को हमें लो फ्लेम पे ही पकानी है, इसे मीडियम या फास्ट फ्लेम पे मत पकाइएगा। साबूदाने की खिचड़ी हमारी बहुत ही खिली खिली सी बनी है। sabudana अच्छे से पक गया है। अब इसे हमें 5 मिनट के लिए ढककर रखना है। 5 मिनट के बाद हमने ढक्कन निकाल लिया है। अब इसे हम गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। इसे आप दही के साथ, छाछ के साथ या फिर शेंगदाण्याची आमटी यानी मूंगफली की करी के साथ भी खा सकते हो। इसे हम एक बाउल में निकालेंगे। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा खट्टा अच्छा लगता हो तो ऊपर से आप नींबू का रस भी ऐड कर सकते हो। शेंगदाण्याची आमटी यानी पीनट्स की करी या मूंगफली की करी कैसे बनानी है, इसका वीडियो भी आप मेरे चैनल पे देखोगे। ये देखिए, कढ़ाई हमारी पूरी क्लीन है, साबूदाने की खिचड़ी नीचे बिल्कुल भी चिपकी नहीं है। खाने के लिए तैयार है गर्मा गर्म साबूदाने की खिचड़ी। Thank you.